जरा सोचिए, जब सदन में खड़ा होकर कोई मंत्री विपक्ष के नेताओं के धमकी दे कि चुप रहो वरना जेल भेज देंगे, कैसा लगेगा? जवाब होगा बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। क्योंकि हमारे देश की व्यवस्था लोकतांत्रिक है, ऐसे में सत्ता पक्ष का कोई नेता या मंत्री विपक्ष के नेताओं को इस तरीके से धमकी दे तो एक बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है। क्योंकि 24 का रन बेहद नजदीक है, ऐसे में विपक्षी गोलबंदी हो रही है और इस गोलबंदी से सत्ता पक्ष यानी भारतीय जनता पार्टी काफी असहज दिख रही है। सत्ता और विपक्ष के बीच जांच एजेंसियों का रोल जो है वो काफी बड़ी भूमिका में देखने को मिल रही है। विपक्षी नेता यह आरोप लगा रहे हैं कि हर चुनाव के वक्त जांच एजेंसियां जो है इसी तरीके से हावी हो जाती है। भाजपा के तोते हैं सीबीआई और ईडी। विपक्ष को परेशान करने के लिए, विपक्षी एकजुटता को खत्म करने के लिए, डिस्टर्ब करने के लिए और भाजपा के लिए 24 का चुनाव आसान बनाने के लिए जांच एजेंसियां बीजेपी द्वारा लिखी गई स्क्रिप्ट पर काम कर रही है और विपक्ष को परेशान कर रही है। लेकिन यह आरोप तब सत्य हो जाता है जब सत्ता पक्ष का कोई मंत्री सदन में खड़ा होकर यह कहता हो कि चुप रहो वरना तुम्हारे घर भी ईडी पहुंच जाएगी। मोदी कैबिनेट में मंत्री meenakshi lekhi ने कुछ ऐसा ही कहा है। पहले उनके सदन में दिए गए उस धमकी को सुन लेते हैं।
और ये बात, अरे ईडी, एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर ना ईडी आ जाए।
तो आपने सुना केंद्रीय मंत्री meenakshi lekhi को। केंद्रीय मंत्री meenakshi lekhi ने गुरुवार को विपक्ष को चेतावनी दी कि वह lok sabha में दिल्ली सेवा विधेयक पर चर्चा के दौरान चुप्पी बनाए रखे। जब सत्ता पक्ष का नेता कोई कुछ बोल रहा हो तो उनकी बातों को सुनिए, अगर आप बोलेंगे तो ईडीआई आपके घर पहुंच जाएगी। meenakshi lekhi यह कह रही हैं कि एक मिनट, एक मिनट शांत रहो, तुम्हारे घर कहीं ईडी न चले जाए। लेखी ने सदन में बोलने के दौरान meenakshi lekhi जब सदन में बोल रही थी तो विपक्ष के नेता टोक रहे थे और उन्हें चुप कराने के बजाय meenakshi lekhi सीधे तौर पर धमकी दे रही हैं, एक मिनट, एक मिनट चुप रहो, अन्यथा तुम्हारे घर भी कहीं ईडी पहुंच जाए। यानी कि जो आरोप विपक्षी नेता भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा एनडीए की सरकार पर लगाती रही है और लगा रही है कि चुनाव के वक्त में विपक्षी पार्टियों को डराने के लिए, धमकाने के लिए जांच एजेंसियों का सहारा भाजपा लेती है, जांच एजेंसियों के सहारे भाजपा जो है वो चुनाव जीतने की कोशिश कर रही है। और यह आरोप तब सत्य हो गया जब सदन में खड़ा होकर कोई मंत्री यह कह रहा हो कि चुप रहो वरना तुम्हारे घर भी ईडी पहुंच जाएगी। और यह अपने आप में बड़ा सवाल है। लोग ट्रोल कर रहे हैं, तमाम विपक्षी पार्टियां सोशल मीडिया पर लिख रही है उस वीडियो के साथ कि क्या यही लोकतंत्र है। ये सीधे तौर पर विपक्षी नेताओं को धमकी दिया जा रहा है, डराया जा रहा है कि हम जो कहेंगे वही सही है, हम जो कहेंगे उसे सुनो, नहीं तो जेल में डाल दिए जाओगे। ईडी, सीबीआई समेत तमाम एजेंसियां तुम्हारे पीछे लग जाएगी अगर तुम चुप नहीं रहोगे तो।
आप क्या सोचते हैं इस विषय को लेकर, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में रखें। आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।